पेमेंट के नाम पे यहां पे खुछ भी नहीं लिया जाता है आपसा आपको जितनी भी जोब मिले के वो डायरेक्ट मिलती है 18 से 20,000 CTC सेलरी है आप लोगों के लिए मैं हाजिर हूँ एक और अच्छी फ्री जोब के साथ में है अगर आप चैनल पर नए है तो जल्दी से सब्सמंतर करें और पास वाले बाइल लाईकों को टच करें उस से नहीं नहीं जोब के प्रेट्स आप तक जल्दी से जल्दी मिलें और अगर आप पुराणे विवर्स है तो वीडियो को एंड संट तक देखें इस जोब में आपको बहुतारी अच्छी फैसलेटी देखने को मिलेगी, अच्छी सेलरी देखने को मिलेगी, तो गाईस, सुरू करते हैं, जो आज का जोग है, वो होने वाला है, कुछ अलग से, कुछ हट के जोग होने वाली है, ये जो जोग होने वाली है, आज की जो जोग होने वाली है, वो न कुछ एकसर अलग से इंकाम हो तो वो केमेंट इस जोब के लिए कर सकता है सिर्फ और सिर्फ आठ गंटे की ड्यूटी रहने वाली है इस जोब में तो गाइस हो जो कौन सी है एक चुल गाइस मैं सही बताऊं तो यह जैसा हम लोगों का प्लेटफॉर्म है वैसा प्लेटफॉ सिर्फ और सिर्फ वर्डेट आवर आपको फ्री जोड देता है सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ वर्डेट आवर को हुंड़र सबैर हो आख गहनेे का मतलब है कि आप चाहिए रात के संब Stage 11 बजे उन जो चैय तो क्मण्ट से लगाकर आपहो है ने सैं अच्छा फ्यूचर बनाएं गाइस आज की जो जो बने वाली है वो जो बने वाली है नाइट सिप्ट के लिए यह जो जो बने वाली है अक्से कलपा में आपको रात तकम रहेगा अब इसमें जो है लेंग्वेज कौन से भी चलेगी स्टार्डिंग में लिंग्वेज सी बात करता हूँ क्यूंकि काफी सारे जो केंडिड़ेट्स ऐसे भी रहते हैं जो कौल करके बोलता है कि सर आप काफी टाइम हो गए लोकल लिंग्वेज में एक वीडियो बनाएं कनड़ा में एक वीडियो बना के छोड़िये तो एक्छिल क्या रहता है कि यहां के जो लोकल केंडिड़ेट्स से उनको हिंदी समझ में अच्छे से प्रोपरली आ जाती है लेकिन जो आउट आप स्टेशन वाले हैं यहां पर अमलॉल्टी बेंगलोन में रहे रहे हैं उनको क्या हता है कि लोकल लेंग्वेज करने राप फड़ी तो इसमें सीटी सी सेलरी होने वाली है 18 से 20जार रुपए मान के चलिए सीटी सी सेलरी है इसमें सीटी सी सेलरी 18जार आएगा प्लस ड्यूटी होने वाला है 8 वंठा ड्यूठी देखने को मिलेगी इसमें आपको ESI P.F.T. facility देखने को मिलेगी इसमें आपको extra benefit में जो है incentive देखने को मिलागा इसमें आपको plus जो extra government हो लिटा आता है वो तो आपको देखने को मिले गई इस job में तो जो जो candidates है इस यहां के बैंगलोर में रह रहे हैं उन लोग के लिए जो अच्छी है minimum qualification की बात करो तो minimum इसमें 12th pass होना चाहिए बार में minimum pass होना ही चाहिए इस जोग के लिए बाकी में हम लोगों के पास helper जोग दूसरी category बहुत सारी है वो चाहिए तो जो अनपड़ लोग उसके लिए अपलाई कर सकते है तो minimum 12th pass होना चाहिए only सिर्फ male candidates तो अब night की बात करो तो रात के 8 बज़े से लगाकर सुबर 6 बज़े तक beauty इसमें रहेगी सिर्फ पर सिर्फ 8 गंडा duty रहेगी इसमें 8 गंडा duty रहेगी इसके लबा एक्चुल में क्याम का क्या रहेगा कि जो अक्से कलपा का नाम सुना होगा जैसे बैंगलोर में करनेटका में नंदनी जो है रहता है नंदनी डेरी प्रोड़क्ट जो है रहता है वो अपने नाम सुना होगा काफी जाना कचाना नामे नंदनी प्रोड़क्ट का वेसे वेसे एक अक्से कलपा है जो डेरी प्रोड़क्ट में आता है अच्छा जो responsible है जो है market में आप जाएंगे तो अकसे कलपा का दूद आता है अकसे कलपा का आपको जो दई देखने को मिलेगा अकसे कलपा का पनीर देखने को मिलेगा काफी सारे product इस के आते हैं अकसे कलपा के तो उसी company में आपको काम रहेगा एक्चल में काम क्या रहेगा कि रात के समय जो उनका दूद का जो गाड़ी जाता है फोर्विलर जहां जहां उन लोगों का सामान कहां पर कितना उतारना रहता है loading unloading करना रहता है उसके साबस आपको एक list दी जाती है company के तवारा वह list देखके आपको एक store पर इतना packet या फिर एक store पर इतना product जो है देना रहता है तो लिस्ट के साबस आपको देना रहेगा अब आपका क्या काम रहेगा उसके साथ में कि सिर्फ list लेके खड़ा रहना रहेगा आपके साथ में एक helper रहेगा वह helper उतारने चड़ाने का काम करेगा फिर भी आप उसका help कर सकते हैं helper के साथ में इसमें सेलरी मेंने जैसे बता रहता है कि 18-20,000 ctc सेलरी देखने को मिलेगी काम कुछ ज्यादा hard होने वाला नहीं है minimum 12th pass candidates चाहिए इस जोग के लिए night ships रात के 8 बज़े से लगांकर सुब जो एची है वेज़े तक duty रहेगी इसमें ये जोग जो है permanent job है ये जोग permanent job है दूसरी कि ये जोग आपको direct job है on roll job है एक्चुल में हमारी company के थूप आपको जितनी भी job देखने को मिलती है वो सब की सब on roll रहती है off roll job हम लोगों के पास 80% नहीं देखने को मिलती है अब off roll और on roll का क्या मतलब है बताओं कि जो on roll job रहती है वो direct company के थूप रहती है आपकी salary जो है वो direct company के थूप आती है बीच में जो है कोई agency वाला या फिर बीच में कोई बीचोरिया या फिर बीच में कोई consultancy वाला आपक कि जितनी भी salary आईगी वो सारी की सारी आपके direct company के थूप आईगी इससे क्या होता कि आप direct company के थूप जूड़े रहते हैं आपका progress होता है आपकी salary increase होती है तो direct company के थूप होती है उससे क्या कि आपको direct benefit मिलता है और YouTube मेरे हिसाब से कोई ऐसा नहीं company वाला रहेगा कि जो on दावा दूसरी बात रहते हैं कि हमारे हां हर टेम आपको free job देखने को मिलती है ACB facility सिर्फ फर सिर्फ work at work के पास मिलेगी आपको AC facility और कहीं पर भी देखने को नहीं मिलेगी आपको यहाँ पे ना तो आपके joining form का charge दिया जाता है यहाँ पे ना तो आपका room का charge दिया जाता ह इससे आपको कुछ payment जो है करना पड़े है तो payment के नाम पे यहाँ पे कुछ भी नहीं लिया जाता है आप से सिर्फ आप में कावियत होनी चाहिए सिर्फ आपने ability होनी चाहिए उस job के इसाब से उस job के और उस काम के related में हम लोगों के पास कापी सारे से call साते दिन में के सार एक्स वाई जेड कंपणी में जो है पीकिंग पेकिंग का काम अच्छा चल रहा है आप भी लेकर आई है अब मैं एक चीज बताओं कि गाहिस देखो ऐसा है कि ऐसी सारे पिकिंग और पेकिंग का काम जो रहता है हम लोगों के कंपनी के पास आता है लेकिन वह काम आप खु आखेदार या फिख कोंड़के कर सकते हैं तो कंपनी को में त्यान काम नहीं कर सकता है早 लेकिन हाने कि आपको यह जोम मिलती है लिलती है, उससे क्या रहता कि आप डॉरेक्ट कॉंपनी से जुड़े रहते हैं, उससे, आप चाहें हैं एक साल ख़र सकता हैं, तीन साल कर सकता है। तरहें आप शालरा लिए। सिर्फर से वर्केटवर में ऐसा देखने को मिलेगा जो और कोई भी कंसर्टेंस एजनसी या फिर और कोई एजनसी या फिर और कोई जो है आपको प्रोवाइड नहीं करता ऐसा सब कुछ हाँ वो इतना बहुत सारा फेकते हैं यह आपको भी और मुझे भी पता है कि जो है आपको जो है Steel करेंगे हर जोग के बारे में पहले फ्री जोग बोल के सब कुछ आपको बता देंगे कि आपको आपको वर्क टावर में ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा यहां पर पहले बात पैसा लिया जाता ही नहीं है तो रिफंट होने के तो सवाल ही नहीं पहला होता है तो गाइस यह जो जोग है के लिए होने वाली है आज की जोग है अक्से कल पाम में नाइट शिप्ट रणी है अभी पर्जेंट टाइम में अठारा से बीस जार सीटी सी सेलरी है एसाई पी एफ सब कुछ काट खुट के आपका पंद्रह हजार इन हैंड देखने को मिलेगा इस जोग में खाना और रहने की फैस्टर की नहीं है जो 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 इंटरस्टेट है वो चाहिए लोकल से है या फिर आउट अप स्टेशन से जो अरड़ी बेंगलोन में रह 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 हूँ या फिर जो इस्टूडेंट है दिन में जो है एक दो गंडा दीन गंडा इस्टडी करते हैं वो चाहिए तो रात में इस जोग के लिए प्लाई कर सकता है सबसे पहले अपना रजियों बहसें तीन राउंड में इंट्रिव होता है लोकेशन रहेगा बंसंकरी वर्क लोकेशन आपको और बैंडलवर देखने को मिलेगा एक्चुल में काम में बता दिया कि जहां जहां उनका दूद का गड़ी ज़्यादा है वहां उनके साथ में जाना रहेगा वहां पे कितना केहन सा प्रोड़क्ट कौन से स्टोर में उतारना रहेगा वह रूट के बस उतना ही काम रहता है कुछ ज्यादा हाड काम नहीं रहता है तो गाइस एक और अच्छी हेलफल जोब थी आप लोगों के लिए तो गाइस वीडियो को एंड तक बने रहने के लिए दिल से एक पर और धन्यवाद हुआ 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 है